नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel पे। दोस्तों आज से शुरू हो रही है यूनिवर्सिटी व कॉलेज छात्रों की परीक्षा की तैयारियां। इस चैनल के माध्यम से बीए बीएससी बीकॉम के जो छात्र हैं उनकी जो परीक्षा की जो तैयारियां हैं उस चैनल के माध्यम से कराई जाएंगी। तो आज से क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। इसके लिए मैंने आप सभी को दो दिन तीन दिन पहले से इन्फॉर्मेशन कर दिया था कि आप सभी की जो क्लासेज है वो जल्द ही स्टार्ट होने वाली थी। तो आप सभी के बहुत से कमेंट आए, तो मैंने फाइनली डिसीजन ले लिया है कि आज से आप सभी की क्लासेज पर डे यानी कि क्लासेस पर डे आप लोग को कराई जाएंगी, और जो कि वो सारे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जाएंगे जो पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हो चुके हैं। ठीक है, B A B S C B com के जो क्वेश्चन एग्जाम में जो पूछे गए हैं, वार्षिक परीक्षाएं हुई हैं या फिर सेमेस्टर परीक्षाएं हुई हैं पिछले कई सालों में, यानी कि पाँच छः सात आठ सालों में, उन सभी जो टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं वो आप सभी को हम प्रोवाइड करेंगे। हो सकता है वो क्वेश्चन भी इस बार रिपीट हो, क्योंकि वही सारे क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा जो पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हुए हों। और टॉप लेवल के क्वेश्चन मैं आपको कोशिश करूँगा कि आपके एग्जाम में काफ़ी आपको हेल्प ले हेल्प मिले जो आने वाला आपका एग्जाम है। तो आज से मैं क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं। तो सबसे बड़ी अनाउंसमेंट है, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे जुड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जुड़े, और जो आपके पड़ोस में है या फिर आपके रिलेशन में है उनसे ज़रूर ज्वाइन कराइए चैनल, क्योंकि इस पर आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे। तो जो पहले सीरीज आज की मैं कुछ क्वेश्चन ही प्रोवाइड करूंगा आप सभी को, जो कि बीए के होंगे। ठीक है, क्योंकि अभी से अगर मैं फुल क्लास अगर स्टार्ट कर रहा हूँ तो काफ़ी छात्र जो हैं वो इस क्लास को अटेंड नहीं कर पा रहे हो, सको उनको जानकारी ना हो, तो इसलिए कुछ ही क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करूँगा और टॉप लेवल के होंगे, जिससे आप लोगों को खुद ही आइडिया लग जाएगा कि सर क्या आप बताने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BA second year Hindi first paper की, उससे संबंधित कुछ क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे। हालांकि बहुत सारी बातें हैं, हम day by day by video में बताएंगे आप लोगों को। हालांकि ये क्लास मैंने आपको बताया था कि सात से सात सवा सात से स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन सॉरी उसके लिए मैं सॉरी चाहूँगा, ये क्लास थोड़ा लेट से स्टार्ट हो रही है क्योंकि काफ़ी मेरे पास काम था और इसलिए मैं टाइम नहीं दे पा रहा था। तो वो सारी कंप्लीट करने के बाद मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। हालाँकि आप लोग भी डिसाइड करिएगा कि जो क्लास की टाइमिंग वो कब से होनी चाहिए। आप लोग सात से और आठ, यही यानी कि सात से आठ के बीच ही आप लोग टाइमिंग सेट कराइएगा, बताइएगा कि कौन सी टाइम रखी जाए क्लासेज की। ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं डिसीजन लूँगा कि कौन सी टाइमिंग एग्जैक्टली आप सभी को वीडियो प्रोवाइड की जाए। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं जो क्वेश्चन टॉप लेवल के, आप लोग भी तो देखें कौन से क्वेश्चन हम बताएंगे। ठीक है, और सभी कोर्सेज की तैयारी होंगी, चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे वो सोशोलॉजी हो, चाहे हिस्ट्री हो, और भी अदर सब्जेक्ट जो भी है, चाहे बीए हो, सोशोलॉजी उसकी हो, जियोलॉजी हो, बॉटनी हो, ठीक है, वो सभी प्रोवाइड की जाएंगी। उसके लिए आप लोग बेफिक्र रहिएगा। ठीक है, तो जो पहले हम आप लोग को प्रोवाइड करने वाले हैं BA 1st year की जो हिंदी की जो कुछ टॉप क्वेश्चन है, जो कि पहला आप सभी को मालूम है कि पहला जो सीरीज है वो कबीरदास जी से स्टार्ट हो रहा है, पहला लेसन। तो कबीर दास जी से रिलेटेड एग्जाम में कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, ठीक है। कबीर दास जी से संबंधित हिंदी के एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप लोग ये अच्छे क्वेश्चन समझ के जाएंगे तो आपके चार से पाँच क्वेश्चन कंप्लीट हंड्रेड परसेंट से और चार से पाँच नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे। हालांकि मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अभी कौन सी university subjective question paper provide करेगा या फिर कौन से ऑब्जेक्टिव, या कहने का मेरा मतलब ये है बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जहां पर फर्स्ट ईयर में ओएमआर सीट पे एग्जाम होंगे, बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जहां पर ओएमआर पे ना करा के वो लिखित परीक्षाएं कराएंगी। तो ये यूनिवर्सिटी पे डिपेंड है। हालांकि अभी मुझे इस तरह की कोई न्यूज़ नहीं मिली है जहां पर किस प्रकार की परीक्षाएं कराई जाए। जैसे भी न्यूज़ मिलेगी तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। फिलहाल आप भी अपनी यूनिवर्सिटी से पूछ सकते हैं कि हमारे जो सर जी, हमारे जो एक बार एग्जाम होंगे दो हज़ार बाईस में, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव होंगे यानी लिखित होगा, या फिर ओएमआर सीट पे यानी कि सब ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव यानी लिखित या फिर टिक वाला होगा। तो ये लोग आप लोग जानकारी कर लीजिएगा। फिलहाल मुझे जानकारी होगी तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। तो हम बात करेंगे ज़्यादातर, क्योंकि पिछले कई सालों से लगातार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही पूछे जा रहे हैं BA 1st year वाले छात्रों के एग्जाम में। तो पहला जो क्वेश्चन है मैंने वो रखा है, कबीर दास का जन्म कब हुआ था। हालांकि बहुत से छात्रों का इसका क्वेश्चन का आंसर मालूम है, लेकिन जो टॉप लेवल के क्वेश्चन है वो उसी के अंतर्गत आ रहे हैं और ये पूछे भी गए हैं कई बार एग्जाम में, इसलिए मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। कबीरदास का जन्म कब हुआ था, जिन छात्रों को क्वेश्चन का राइट आंसर मालूम बेशक वो कमेंट करके हमें बता सकते हैं। फिलहाल हम आप लोग को बताने वाले हैं कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन ए मिल जाएगा चौदह सौ अट्ठासी, बी नंबर पंद्रह सौ पचास, सी नंबर है तेरह सौ अट्ठानबे और डी नंबर है सोलह सौ। इसी तरह के चार क्वेश्चन, चार ऑप्शन रहेंगे, जो राइट होगा उसे आप लोगों को टिक करके गोला बनाना होगा अगर ओएमआर सीट पे एग्जाम हो रहे हैं तब। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आपको बता दूं कबीरदास जी का जो जन्म हुआ था वो होता उन्नीस सौ सॉरी तेरह सौ अट्ठानबे में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर तेरह सौ अट्ठानबे में। बढ़ते हैं अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो हमने इस सीरीज में यानी कि इस क्लास में रखा है, फर्स्ट क्लास में, वो है कबीर के पिता का क्या नाम था। नंबर एक है दशरथ, बी नंबर है नीरू, सी नंबर है नंद, डी नंबर बलवान। इसी तरह के बहुत सारे ऑप्शंस आपको हो सकते हैं। इसके अलावा अदर ऑप्शन भी आ सकते हैं एग्जाम में, लेकिन आप लोग जो राइट आंसर मालूम रहेगा तो आप आसानी से टिक कर लेंगे कि कौन सा राइट आंसर होगा। अगर राइट आंसर आपको मालूम है कि कबीरदास जी के पिता का क्या नाम था, तो ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बी नंबर नीरू, ठीक है, नीरू दोस्तों, ठीक है, राइट आंसर नीरू हो जाएगा। ध्यान रखिएगा और ध्यान समझिएगा, क्योंकि मैं आप लोग को फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि जो क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ टॉप लेवल के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। ध्यान से अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, अगर आपको लिखना है तो नोट डाउन भी कर सकते हैं। हो और दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए भी बता दूं कि जो भी क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे उसमें कुछ क्वेश्चन लगता, मुझे लगता है कि कहीं मेरे बोलने से या फिर टाइप करने में कुछ मिस हो गए हों, उसे आप लोग थोड़ा इग्नोर करिएगा, उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा कि कुछ वर्ड हो सकते हैं कि गलती से लिख गए हों या फिर मैं बोल दूँ, तो उसके लिए आप लोग, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ आप सभी से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कबीरदास के गुरु का क्या नाम था? ऑप्शन एक है Narihar Das, B number Ramanand, C number Ramanuj और डी नंबर रैदास। तो कबीरदास जी के जो गुरु थे उनका नाम था रामानंद, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, टिक कर लीजिएगा बी नंबर ऑप्शन रामानंद। बढ़ते हैं अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन वो है, ये है कि कबीर की पत्नी का क्या नाम था? कबीर दास जी जो थे उनकी पत्नी का क्या नाम था? ऑप्शन है नंदिनी, उपमा, रीमा, लोई। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कबीर जी की जो पत्नी थी उनका नाम था लोई, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन इस सीरीज में रखा गया है यानी कि इस क्लास में, वो है कबीर निर्गुण धारा, सॉरी कबीर निर्गुण काव्य धारा के किस शाखा के प्रवर्तक थे? ऑप्शन एक है कृष्णा सही, बी नंबर है ज्ञानाश्रयी, सी नंबर है प्रेमा सही और डी नंबर है रामा सही, ठीक है। तो कबीर निर्गुण काव्य धारा के जो कवि हैं वो ज्ञानाश्रयी काव्य धारा के कवि हैं, ठीक है। कबीर दास जी, ठीक है, निर्गुण काव्य धारा के ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रवर्तक थे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रवर्तक थे। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो है कि कबीर हिंदी साहित्य के किस काल के कवि थे? किस काल के कवि थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कंफ्यूज कर देने वाला ये क्वेश्चन एग्जाम में पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हुआ है, तो उसको ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन एक है आदिकाल, बी नंबर छायावादी काल, सी नंबर भक्ति काल, डी नंबर रीत काल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भक्ति काल, ठीक है। कबीरदास जी भक्ति काल के कवि थे। ओके, अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो है वो है कबीरदास जी किस जात के थे? ऑप्शन ए के दुनिया, बी नंबर है जुलाहा, सी नंबर है दर्जी और डी नंबर में से कोई नहीं। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number B, Kabirdas ji जुलाहा जात के थे। ओके, रेड से मैंने यहाँ पर टिक कर दिया, आप लोग समझ जाइएगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो है वो है दोस्तों, फिर से हम देख लेते हैं क्योंकि कंफ्यूजन ना हो जरा सा। अगला क्वेश्चन थोड़ा, अगला क्वेश्चन है कि एक बीजक के कितने भाग थे? तो बीजक मैं आपको बता दूं बीजक क्या है। तो कबीरदास जी की एक कृति है, ठीक है, जिसके पर यानी कि लेखक या भी आप कहते हैं प्रवर्तक या फिर जो जो रचना है वो श्री कबीरदास जी की है बीजक। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में बीजक से संबंधित कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, चाहे उनकी भाग से पूछे जाए या फिर बीजक के बारे में पूछे जाएंगे। हंड्रेड परसेंट लिख दीजिए, अगर आपके एग्जाम में ना पूछा गया तो बताइएगा, ठीक है। बीजक के कितने भाग थे? ऑप्शन नंबर एक एट है, बी नंबर है चार और सी नंबर तीन और डी नंबर सात। तो बीजक एक कृति है कबीरदास जी की, ठीक है, जिसके भाग हैं तीन, ठीक है, बीजक के तीन भाग हैं।
जिसका नाम है, जिसके नाम भी मैं आप लोगों को बता देता हूं आपकी जानकारी के लिए। फिलहाल आगे वीडियो में और इस तरह क्वेश्चन और भी हम बताएंगे तो उसमें डिटेल में समझेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं बीजक के तीन भाग हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। तो तीन भाग मैं आपको बता देता हूँ। नंबर एक है साखी, बी नंबर है शब्द और डी नंबर है रामायणी, यानी कि तीन भाग यही हो गए। ओके, अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों है कि मुसलमानों के अनुसार, ठीक है, मुसलमानों के अनुसार कबीर के मुस्लिम गुरु कौन थे? नंबर एक है शाहजहां, बी नंबर शेख तकी, सी नंबर मोहम्मद शाह रंगीले और डी नंबर है उस्मान। तो मुसलमानों के अनुसार कबीर के या मुसलमान के अनुसार, ठीक है, आ, आ, कबीर के मुस्लिम जो गुरु थे वो थे शेख तकी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ओके, ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि बीजक किस सन में संकलित हुई? ये जी अभी ऊपर क्वेश्चन था कि बीजक के कितने भाग हैं, अब क्वेश्चन आ रहा है कि बीजक जो जो थी वो किस सन में संकलित की गई या फिर किस सन में उसकी रचना की गई थी। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा पंद्रह सौ दस, बी नंबर सोलह सौ और सी नंबर चौदह सौ चौंसठ और डी नंबर पंद्रह सौ पचास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चौदह सौ चौंसठ ईस्वी में, सॉरी चौदह सौ चौंसठ ईस्वी में बीजक का संकलन हुआ था, यानी कि चौदह सौ चौंसठ ईस्वी में इस संकलित किया था श्री कबीरदास जी ने। ठीक है, तो ये रही इसका आंसर। इस वीडियो में मैंने सिर्फ टॉप टेन क्वेश्चन इंक्लूड किए क्योंकि बहुत सारे छात्र भी इस हमारे क्लास से नहीं जुड़े हैं, तो वो इस पूरी क्लास का जो है वो जो क्वेश्चन है वो समझ नहीं पाएंगे, यानी कि बाद में हो सकता है क्लास ज्वाइन करें या फिर बहुत सारे छात्र इससे छूट रहे हों। तो जल्द ही जल्द आप लोग सारे एक साथ क्लास ज्वाइन करिए, तो मैं पूरे टॉप ट्वेंटी, टॉप थर्टी, टॉप फिफ्टी, top hundred इसी तरह के टॉप लेवल के क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा पर डे। फिलहाल आज की इस वीडियो में, छोटी सी वीडियो मैंने सिर्फ टेन ही क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं क्योंकि बहुत सारे छात्र इससे बिछड़ जाएंगे और उनको जो क्वेश्चन है वो समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने रखे। अगली वीडियो जो आएगी उसमें आप लोगों के ट्वेंटी फाइव या थर्टी क्वेश्चन इंक्लूडेड होंगे, छोटे छोटे यानी कि मीडियम कुछ कुछ क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करेंगे जिससे आप लोगों को समझने में भी आसानी हो और आप लोग आसानी से समझ भी जाएँ। इसलिए मैं कुछ कुछ थोड़े थोड़े करके आप लोग क्वेश्चन को समझाने की और क्लास देने की कोशिश करूँगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतने ही। अगर इसमें आप लोगों को कोई डाउट है, कुछ पूछना चाह रहा है तो कमेंट करके पूछिएगा। अगर कोई क्वेश्चन का आंसर गलत लगा हो तब भी आप कमेंट करिएगा, ठीक है, उसका रिप्लाई देने की हम पूरी कोशिश करेंगे। फिलहाल किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी मॉडल पेपर चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, ठीक है। और साथ साथ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो उससे ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आप लोगों को बहुत सारी जानकारी मिलेंगी जो कि आपके लिए बहुत ही हितकारी होंगी, ठीक है। पीडीएफ भी मिल जाएगी उसी पर, Telegram से जुड़ जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।